हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे channel mathematics by Azad sir में स्वागत है। और आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो बेटा आज हम आपकी दसवीं क्लास की गणित की worksheet नंबर सत्तर करने वाले हैं, जो कि इक्कीस दिसंबर के लिए है। यहाँ सभी बच्चे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। और बेटा हम प्रायिकता पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम विविध प्रश्न पढ़ेंगे, तरह तरह के प्रश्न हमें पढ़ने हैं, इसमें मिक्स प्रश्न पढ़ने हैं। तो देखते हैं बेटा एग्जाम्पल नंबर एक क्या कहता है। तो देखिए बेटा एग्जाम्पल नंबर एक आपको दिखाई दे रहा है, कहता है, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। कहता है एक खेल में घूमने वाले एक तीर के विराम बिंदु से एक से आठ में से एक संख्या और सभी संख्याओं के आने की संभावना समान है। क्या प्रायिकता है कि वह बिंदु, कहता है एक रिंग होता है, इसको घुमाएंगे हम इसको तो ये कहीं पर भी आकर रुक सकता है, ठीक है, ये एक पर, दो पर, तीन पर, चार पर, पाँच पर, छः पर, कहीं पर भी आकर रुक सकता है। तो प्रायिकता ज्ञात करनी है, कहाँ रुके, ये आठ पर रुके, दूसरे भाग में विषम संख्या पर, तीसरे में दो से अधिक संख्या पर, और चौथे भाग में नौ से कम संख्या पर। तो देखिए सबसे पहले आठ पे आकर रुके, आठ तो कितने मेरे पास, सिर्फ एक ही है, आठ एक ही है, तो अनुकूल परिणाम कितने होंगे, सिर्फ एक होंगे। तो प्रायिकता क्या हो जाएगी, अनुकूल परिणाम बटे संभाव्य परिणाम, यानी कि एक बटे आठ। टोटल तो हमारे पास आठ ही है कुल संभाव्य परिणाम, ठीक है। उसके बाद कहता है कुल, दूसरे में कहता है विषम संख्या। विषम संख्या बेटा हम जानते हैं विषम संख्या कौन सी होती है, विषम संख्या होती है हमारी वो जो दो के पहाड़े में नहीं आती, ठीक है जी, यानी कि एक, तीन, पाँच, सात। तो यानी अनुकूल परिणाम कितने हो गए मेरे पास, चार हो गए। अनुकूल परिणाम चार हैं, टोटल परिणाम कितने हैं मेरे पास बेटा, आठ हैं। तो प्रायिकता क्या होगी, चार बटे आठ, काट देंगे तो एक बटे दो, ठीक। उसके बाद उसने पूछा दो से अधिक संख्या बेटा, तो दो से अधिक संख्या कौन सी है बेटा, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, कितनी हो गई है, छः हो गई। तो अनुकूल परिणाम कितने हो गए हमारे पास, छः हो गए। तो दो से बड़ी संख्या की प्रायिकता क्या हो जाएगी, छः बटे टोटल कितने हैं हमारे आठ, तो छः बटे आठ काट देंगे तो दो तीन छः, दो दूनी दो चौक आठ, ठीक है। उसके बाद उसने कहा कि चौथे भाग में नौ से कम संख्या, नौ से कम संख्या बेटा, तो नौ से कम सारी की सारी है, नौ से कम ही है, तो एक से आठ तक सारी आ जाएंगी ये। तो ये कितने होगा अनुकूल परिणाम हमारे पास, अनुकूल परिणाम की संख्या बेटा आठ हो गई है, लिखा नहीं है, अनुकूल परिणाम की संख्या कितनी, आठ। तो प्रायिकता क्या हो जाएगी नौ से छोटी संख्या की, अनुकूल परिणाम आठ, संभाव्य परिणाम भी आठ, तो आठ बटे आठ कितनी जाएगा आंसर, एक हो जाएगा, ठीक है बेटा। अब देखते हैं इसका उदाहरण नंबर दो क्या कहता है बेटा। तो देखिए बेटा उदाहरण नंबर दो हमारा ये है उदाहरण नंबर दो। ये कहता है एक डिब्बे में एक सौ चौवालीस बॉल पेन है। कितने बॉल पेन है बेटा? एक सौ चौवालीस बॉल पेन है, जिसमें से बीस खराब हैं। अगर बीस खराब हैं यानी कि एक सौ चौबीस ठीक हैं और अन्य सही हैं। नूरी एक पेन खरीदेगी यदि वह सही है, किंतु पेन नहीं खरीदेगी यदि वह खराब है। वो तभी पेन खरीद रही है जब वो सही है, अगर ख़राब है तो पेन नहीं खरीद रही। दुकानदार ने एक पेन यादृच्छिक निकाला, यादृच्छिक का मतलब होता है बेटा बिना देखे निकाला और उसे दिया। क्या प्रायिकता है कि वह पेन खरीदेगी? तो देखिए, और पेन नहीं खरीदेगी, दोनों भाग हैं। तो पहले भाग में देखिए कुल परिणाम एक सौ चौवालीस, ठीक है। अनुकूल परिणाम पूछा सही पेन, सही पेन कितने बेटा? एक सौ चौवालीस में से बीस घटा दे एक सौ चौबीस आ गया। तो पेन खरीदने की प्रायिकता क्या होगी? सही वाला खरीदेगी एक सौ चौबीस बटे एक सौ चौवालीस। चार के बाहर से काट दिया, चार तिया बारह और चार एकम चार, चार तिया बारह, चार छिंग चौबीस, ठीक है। दूसरे भाग में उसने पूछा कि पेन नहीं खरीदेगी, कब नहीं खरीदेगी? जब बॉल पेन क्या होगा? खराब होगा। तो कितने बॉल पेन खराब थे भैया जी? बीस। अनुकूल परिणाम होंगे हमारे पास बीस। तो प्रायिकता क्या हो जाएगी? अनुकूल बटे संभाव्य यानी कि बीस बटे एक सौ चौवालीस, काट देंगे तो पाँच बटे छत्तीस आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है बेटा। तो देखते हैं इसके साथ ही उदाहरण नंबर तीन क्या कहता है। उदाहरण नंबर तीन कहता है बेटा एक थैले में तीन लाल गेंदें पांच काली गेंदें हैं। थैले में से एक गेंद यादृच्छिक निकाली गई, क्या प्रायिकता है कि गेंद लाल होगी, दूसरे भाग में काली होगी, तीसरे में ना लाल ना काली, और चौथे भाग में काली गेंद नहीं। तो देखिए भैया पहला पार्ट, कुल परिणाम हमारे पास है आठ, क्योंकि तीन लाल हैं और पांच काली हैं। कुल परिणाम कितने हो गए हमारे पास? आठ हो गए। पहले भाग में पूछा उसने लाल गेंद की, तो लाल कितनी है हमारे पास? तीन है, टोटल आठ है, तो प्रायिकता क्या हो जाएगी लाल गेंद की? तीन बटे आठ, जो पूछा ऊपर टोटल नीचे। दूसरे भाग में पूछा काली गेंद, तो काली कितनी बेटा? पाँच है। काली गेंद कितनी है? पाँच। अनुकूल परिणाम होंगे पाँच यानी कि, तो प्रायिकता क्या हो जाएगी काली गेंद की? काली ऊपर टोटल नीचे, पाँच बटे आठ। उसने कहा ना, ना लाल ना काली, हमारे पास दो ही तरह की हैं, ना लाल ना काली, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, तो क्या होगी? जीरो हो जाएगी। तो प्रायिकता क्या हो जाएगी? जीरो बटे आठ यानी कि जीरो। चौथे भाग में उसने कहा काली गेंद नहीं, काली नहीं है तो इसका मतलब क्या है? लाल है, या फिर काली गेंद नहीं निकालनी तो एक में से काली क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे। एक में से काली माइनस कर दी, काली थी पाँच बटे आठ बेटा, एक में से पाँच बटे आठ माइनस करेंगे तो कितना जाएगा? तीन बटे आठ हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपका क्वेश्चन के तीनों एग्जाम्पल आपके हो गए हैं, ठीक है। अब आपको अभ्यास के लिए क्या रखा है प्रश्न, कहता स्वयं प्रयास कीजिए। तो देखते हैं बारी बारी से पहला प्रश्न देखते हैं बेटा।
तो देखिए पहला प्रश्न बेटा क्या कहता है हमसे, कहता है एक बालक के पास छह फलक वाला एक पासा, छह फलक वाला पासा ही होता है बेटा, जिसमें फलक इस प्रकार अंग्रेजी का दर्शाते हैं। पासा एक बार उछाला जाता है कि इसका आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। कहता है फलक जो हैं ए बी, उस पर जो छह फलक है उस पर A B C D E A लिखा हुआ है, ठीक है जी। यानी कि आंसर में हम किस तरह से देंगे कि सैंपल स्पेस क्या है हमारे पास जी, ए है, बी है, सी है, डी है, ई है और वापस ए है, ठीक है बेटा। तो हमारे पास जो संभाव्य परिणाम है एन एस कितना हो गया हमारे पास, एन एस हो गया हमारे पास छः, छः परिणाम है टोटल। पहले भाग में उसने हमसे पूछा है इवेंट क्या है, उसने हमारे पास से पूछा ए, ए कितने हमारे पास बेटा दो है, ए की प्रायिकता पूछा है। तो नंबर ऑफ इवेंट कितने हो जाएंगे हमारे पास, नंबर ऑफ इवेंट हो जाएंगे हमारे पास दो। तो प्रायिकता क्या हो जाएगी बेटा इसकी, प्रायिकता का फॉर्मूला हम जानते हैं एन ई अपॉन में एन एस, जो पूछा जाता है ऊपर टोटल नीचे, यानी कि दो बटे छः, एन ई है दो, एन एस छः, काट दें कितना आ गया एक बटे तीन आ गया, दो एकम दो, दो तिया छः। दूसरे भाग में क्या पूछा उसने हमसे बेटा, दूसरे भाग में पूछा उसने डी की, तो इवेंट कितने हमारे पास, खाली डी पूछा है, डी तो कितने हमारे पास एक ही है, डी कितने बेटा, डी एक ही है। तो यहाँ देख लेते हैं हम, ये इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं हम, ठीक है जी। उसने हमसे पूछा है डी, तो ये हमारे पास डी कितने हैं, एन ई, इवेंट कितने हो गए हमारे पास, ये एक ही हुआ, कितने हुए, एक ही हुआ। तो इसकी प्रायिकता क्या हो जाएगी बेटा, एन ई अपॉन में एन एस, तो प्रायिकता हो जाएगी एक बटे में छः, क्या हो जाएगी बेटा, एक बटे में छः। इस तरह से आपका पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो क्या कहता है बेटा। दूसरे क्वेश्चन में देखिए बेटा कहता है एक थैले में पांच लाल हैं, आठ सफ़ेद हैं और चार हरे कंचे हैं। थैले से एक कंचा यादृच्छिक निकाला गया है, तो इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाला गया कंचा लाल होगा, सफ़ेद होगा या हरा नहीं होगा। तो देखिए बेटा इसका आंसर किस तरह से हम देंगे। सैंपल पहले हम बात करते हैं नंबर ऑफ रेड बॉल कितनी है हमारे पास, ठीक है। क्या क्या दे रखा है हमें, नंबर ऑफ रेड बॉल दे रखी है पाँच, ठीक है बेटा, और नंबर ऑफ वाइट बॉल दे रखी है हमको कितनी, आठ, और क्या दे रखा है नंबर ऑफ ग्रीन बॉल दे रखी है कितनी बेटा, नंबर ऑफ ग्रीन दे रखी है हमको चार, ठीक है। टोटल सैंपल स्पेस कितना हो गया बेटा हमारे पास, टोटल परिणाम हमारे पास संभव परिणाम कितने हो गए, पाँच आठ चार, कितने हो गए, आठ चार बारह और पंद्रह सत्रह हो गए, कितने हो गए बेटा, सत्रह हो गया टोटल केस हमारे पास। पहले भाग में देखिए, पहले भाग में क्या पूछा उसने हमसे, नम Probability रेड बॉल की पूछी है, किसकी, रेड की, लाल की पूछी है, तो लाल ऊपर बेटा और टोटल नीचे हो जाएगा हमारा, ठीक है जी। लाल है हमारे पास पाँच और टोटल है हमारे पास सत्रह, ठीक।
दूसरे भाग में क्या पूछ, किसकी प्रायिकता पूछी उसने? सफ़ेद की, यानी कि वाइट की पूछी है। तो प्रायिकता का फॉर्मूला भैया वाइट ऊपर और टोटल नीचे, अनुकूल बटे संभाव्य। वाइट कितनी है? आठ, और टोटल कितनी है बेटा? टोटल हमारे पास सत्रह। ठीक है, उसके बाद उसने पूछा कि हरा नहीं, हरे को उसने मना कर दिया, नॉट ग्रीन. तो इसको करने के बेटा दो तरीके आपके पास हो सकते हैं। उसने कहा कि हरा नहीं होना चाहिए, यानी कि नॉट जी, ग्रीन नहीं होना चाहिए। ग्रीन नहीं होना चाहिए यानी कि या तो या तो रेड हो या फिर क्या हो, वाइट हो। ठीक है जी, ग्रीन को तो उसने मना कर दिया। ठीक, तो इसको छोटा कर लेते हैं बेटा, तो कर लीजिए बेटा सिंपल। अब तो सिंपल हो गया आपके पास। उसने मना करा है, उसने कहा कि ग्रीन नहीं होना चाहिए, यानी कि हमने सोच लिया कि तो वाइट होगा या रेड होगा। तो वाइट कितने हैं बेटा? रेड है हमारे पास थे पाँच बटे सत्रह, और ये कितने थे हमारे पास? आठ बटे सत्रह। एलसीएम ले लेंगे बेटा, कितना आ जाएगा? एलसीएम आ जाएगा हमारे पास सत्रह, एलसीएम सेम है तो ऊपर ऐसे ही रहेगा पाँच प्लस आठ, तो कितना हो गया बेटा? तेरह बटे सत्रह। एक तरीका तो ये हो गया बेटा ग्रीन निकाल, ग्रीन ना हो, या फिर पहले आप ग्रीन की निकाल दो, उसके बाद एक में से क्या कर दो, उसको माइनस कर दो। ठीक बेटा, अब देखते हैं हम इसका क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहता है बेटा। तो देखिए बेटा क्वेश्चन नंबर तीन ये है हमारे पास, इसके तीन भाग हैं, बारी बारी से हमें करने पड़ेंगे बेटा। तो देखिए बेटा पहला भाग किस तरह से हम करते हैं, पढ़ लेते हैं पहले क्वेश्चन। उसने कहा एक पुस्तक में एक से नब्बे तक पृष्ठ हैं, एक से लेकर नब्बे तक पृष्ठ हैं। यदि एक पृष्ठ खोला जाता है तो प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि पृष्ठ पर होगी दो अंक वाली संख्या, एक पूर्ण वर्ग संख्या, एक पाँच से विभाजित संख्या। तो देखो बेटा इसका पहले सबसे पहले हम लिखेंगे सैंपल स्पेस। सैंपल स्पेस में क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः, कहाँ तक संख्या जाएंगी बेटा? नब्बे तक जाएंगी, डैश डैश डैश। ठीक है, कहाँ तक जाएंगी हमारे पास? नब्बे तक संख्या जाएंगी। तो सैंपल स्पेस कितने हमारे पास टोटल? नब्बे है। ठीक, उसने फिर हमसे जो पूछा है बेटा, पहले भाग को देखिए, उसने हमसे पूछा है दो अंकों वाली संख्या। दो अंक वाली संख्या होती है दस, ग्यारह, बारह, तेरह, ये आपकी दो अंक वाली संख्या है। ठीक है, कहाँ तक जाएंगी? नब्बे तक जाएंगी। ठीक, तो इवेंट कितने हुए बेटा? दस से लेके नब्बे तक, टोटल नब्बे हैं। नब्बे में से क्या कर दूंगा मैं बेटा, दो अंक वाली जो है वो एक अंक वाली घटा दूंगा तो दो अंक वाली बचेंगी, यानी कि नौ घटा दूं एक से नौ तक की संख्या, तो कितनी बची? इक्यासी मेरे पास आ गई। ठीक है, तो प्रायिकता क्या हो जाएगी बेटा इसकी? प्रायिकता हो जाएगी एन ई अपॉन में एन एस। कितना हो गया बेटा? इक्यासी बटे नब्बे। काट लो बेटा नौ के पहाड़ से, नौ धाम नब्बे, नौ निम इक्यासी, नौ निम इक्यासी और नौ धाम नब्बे। इस तरह से आपका पहला भाग हो गया। ठीक, आपको सैंपल स्पेस बेटा इसमें याद रखने हैं कि सैंपल स्पेस कितने हैं आपके पास? नब्बे आपके पास सैंपल स्पेस है। उसने आपसे पूछा है फिर पूर्ण वर्ग संख्या। सेकंड पार्ट पार्ट देखते हैं, सेकंड पार्ट को देखते हैं बेटा हम इसके।
सेकंड पार्ट में क्या है बेटा, एन एस तो हमारे पास नब्बे है ही है, एन एस तो कितना हमारे पास नब्बे है ही है। कहता है पूर्ण वर्ग संख्या आपको निकालनी है। तो बेटा इवेंट देखिए पूर्ण वर्ग संख्या में कौन कौन से होंगे, एक पूर्ण वर्ग है, चार, नौ, सोलह, पच्चीस, छत्तीस, उनचास, चौंसठ और इक्यासी। ये आपके पास पूर्ण वर्ग संख्या है बेटा। इसके बाद सौ आती है इक्यासी के बाद। पूर्ण वर्ग संख्या का मतलब समझते हो ना बेटा, जिसका जोड़ा बन जाता है। सात सत्ते उनचास मैंने वर्ग कर लिया, एक एक एक, दो दूनी चार, चार तीन तीन नौ, चार चौक सोलह, पाँच पाँच पच्चीस, छः छः छत्तीस, सात सत्ते उनचास, आठ आठ चौंसठ, नौ नौ इक्यासी, दस धाम सौ। लेकिन सौ नहीं लिखा क्योंकि हमारे पास संख्या सिर्फ कहाँ तक है बेटा, नब्बे तक ही संख्या है, ठीक। तो ये सैंपल स्पेस कितने हो गए मेरे पास बेटा, गिन लेंगे नंबर ऑफ इवेंट कितने हो गए हमारे पास, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, कितने हो गए हमारे पास, नौ हो गए। तो प्रायिकता क्या होगी बेटा इसकी, प्रायिकता वही होगी एन ई अपॉन में एन एस, एन ई अपॉन में एन एस कितना हो गया बेटा, नौ बटे नब्बे, ठीक है। नौ के पहाड़ से काटो, नौ एकम नौ, नौ धाम नब्बे, कितना आ गया आंसर, एक बटे दस, ठीक है बेटा। उसके बाद इसका थर्ड पार्ट में कहता है एक पाँच से विभाजित संख्या। देखिए थर्ड पार्ट भी देखते हैं बेटा इसका हम। थर्ड पार्ट में कहता है बेटा पाँच से विभाजित संख्या। तो सैंपल स्पेस तो बेटा इसमें समान को याद ही हो गई है, अब हमारे पास कितने हैं, नब्बे है। इवेंट क्या होंगे बेटा, पूछा है उसने पाँच से विभाजित संख्या, पाँच से विभाजित संख्या पाँच होगी, दस और पंद्रह और बीस और पच्चीस और तीस और पैंतीस और चालीस, पैंतालीस, पचास, ये सब बेटा पाँच से विभाजित संख्या है। उसके बाद पचपन, साठ, ये बेटा पचपन है, पैंसठ, सत्तर, पिछहत्तर, अस्सी, पिचासी और नब्बे, ये सब बेटा पाँच से विभाजित संख्या है, ठीक है। तो एन ई देखिए, एन ई कितना हो गया ये इसका, नंबर ऑफ इवेंट कितने हो गए हमारे पास, ये ये हो गया हमारे पास अट्ठारह बेटा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह, अट्ठारह हुए बेटा। तो प्रायिकता क्या हो जाएगी बेटा, प्रायिकता हो जाएगी आपकी एन ई अपॉन में एन एस, ठीक। एन ई है हमारे पास बेटा अट्ठारह और एन एस है हमारे पास नब्बे, काट देंगे अट्ठारह एकम अट्ठारह, अट्ठारह पंजे नब्बे, तो ये आपका आंसर हो जाएगा बेटा। कितना हो गया आपका आंसर, एक बट्टे पाँच, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर तीन तो हो गया बेटा पूरा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार क्या कहता है बेटा। क्वेश्चन नंबर चार देखिए बेटा, क्वेश्चन नंबर चार में आपसे कहा गया है एक डिब्बे में पाँच लोहे के टुकड़े, ठीक है जी, यानी कि आंसर की बात अगर करें number of iron, iron piece कितने बेटा? पाँच, ठीक है। और एन लकड़ी के टुकड़े यानी कि नंबर ऑफ वुड, वुड यानी कि लकड़ी बेटा कितने हैं? एन है। यदि लकड़ी के टुकड़े मिलने की प्रायिकता लोहे के टुकड़े मिलने की प्रायिकता से तीन गुनी है, क्योंकि लकड़ी के टुकड़े मिलने की जो प्रायिकता है वो लोहे के टुकड़े से कितनी है? तीन गुनी है, तो एन का मान ज्ञात कीजिए। एन का मान हमें ज्ञात करना है। तो पहले तो बात करें बेटा टोटल परिणाम कितने हैं हमारे पास, टोटल हो गए हमारे पास पाँच प्लस एन, ठीक है। उसके बाद नम Probability of iron, iron की Probability क्या होगी बेटा, हम निकालें तो एन आई अपॉन में एन एस होगी। आयरन है पाँच, टोटल है हमारे पास पाँच प्लस एन, ठीक। और उसके बाद वुड की अगर निकालें बेटा तो वुड की कितनी होगी, नंबर ऑफ वुड अपॉन में लकड़ी के यानी कि बेटा एस, ये वुड है हमारे पास एन और ये हो गया पाँच प्लस एन, ठीक। उसके बाद उसने कहा कि लकड़ी की जो मिलने की प्रायिकता है वो लोहे की प्रायिकता से क्या है बेटा, तीन गुनी है। लकड़ी की जो प्रायिकता है वो लोहे की प्रायिकता से क्या है, तीन गुनी है। तो ध्यान से समझते हैं बेटा, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं कि लकड़ी की जो प्रायिकता है वो लोहे की प्रायिकता से तीन गुनी है। यहाँ से मिला लेते हैं बेटा, यहाँ पे हम इसको प्रश्नानुसार यानी कि प्रश्नानुसार, प्रश्न के अनुसार यानी कि कि जो आयरन की जो Probability है वो वुड की Probability से क्या है बेटा, तीन गुनी है। सॉरी, वुड की जो Probability, लकड़ी के टुकड़े की मिलने की प्रायिकता लकड़ी की तीन गुनी है, तो आयरन की भी क्या कर दी बेटा, तीन से गुना कर दी, ठीक है। अब हम जानते हैं बेटा कि लकड़ी की प्रायिकता तो कितनी देर, आयरन की प्रायिकता हमने निकाल रखी है कितनी, पाँच बटे में पाँच प्लस एन, ठीक है। और वुड की निकाल रखी है एन अपॉन में पाँच प्लस एन, ठीक। जब दोनों के बटे में पाँच प्लस एन है तो पाँच प्लस एन से पाँच प्लस एन क्या हो गया बेटा, कट गया, और तीन पंजे कितना हो गया, पंद्रह हो गया। तीन पंजे कितना हो गया, पंद्रह बेटा, कितना हो गया, पंद्रह। और ये क्या रह गया आपके पास, एन रह गया, क्या रह गया, एन रह गया इधर। तो एन बराबर कितना आ गया आपके पास, पंद्रह। एन ई का तो मान आपसे पूछ रहा था, ठीक है बेटा। इस तरह से बेटा आपकी worksheet पूरी होगी। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। और आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।